नमस्कार दोस्तों, ITC Share में हमें पिछले कुछ दिनों से लगातार एक तेज़ी देखने को मिली थी और दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में ये स्टॉक पहुंच गया था अपने ऑल टाइम हाई प्राइस पर 387 के लेवल्स पर। पर दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस शेयर में 2.65% का करेक्शन देखने को मिला और ये शेयर आ गया है अभी 373 रुपीज़ पर। तो दोस्तों हमें इस शेयर के हाई प्राइस से ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि एक 15 पॉइंट्स का गिरावट देखने को मिला है। तो चलिए करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि क्या इस गिरावट में इस शेयर में अभी खरीदारी करने का सही मौका आ गया है या फिर हमें इस शेयर में खरीदारी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों अंत में हम इस स्टॉक के टारगेट्स भी डिस्कस करेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की, तो यहाँ पर जो शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम का चार्ट है इसमें इस शेयर में 372 रुपीज़ का लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों इस लेवल पर कल मतलब थर्ड फरवरी को भी इस शेयर ने सपोर्ट लिया था और उसके बाद एक अच्छी तेज़ी दिखाई थी। और दोस्तों आज भी जब गिरावट देखने को मिली तो इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। दोस्तों ये शेयर का प्राइस इस लेवल के नीचे तो गया था, पर दोस्तों यहाँ पर जैसे ही शेयर का प्राइस इस लेवल के नीचे जाता था उसके बाद यहाँ पर जो बायर्स थे वो एक्टिव हो जाते थे, इसलिए यहाँ पर कोई भी टू आवर कैंडल की क्लोजिंग इस लेवल के नीचे नहीं हुई। तो यहाँ पर दोस्तों थ्री सेवेंटी टू रुपीज़ का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। दूसरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा इस शेयर में थ्री सिक्सटी वन रुपीज़ का लेवल। ये लेवल पहले से इस शेयर में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रह चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों नवंबर के मंथ में इस स्टॉक ने इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया था और उसके बाद इस शेयर में हमें लगातार गिरावट देखने को मिली थी। तो यहाँ पर 361 के लेवल पर इस शेयर ने नवंबर के मंथ में रेजिस्टेंस फेस किया, फिर लगातार गिरावट देखने को मिली। गिरावट के बाद दोस्तों जब तेज़ी आई तो आप देखो वापस इस स्टॉक ने इसी लेवल पर यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया और जैसे ही ये रेजिस्टेंस ब्रेक किया था तो उसके बाद एक हमें बहुत ही ज़्यादा रॉकेट जैसी तेज़ी देखने को मिली। तो दोस्तों ये जो 361 का लेवल है, ये लेवल पहले इस शेयर के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, पर क्योंकि अब ये शेयर इस लेवल के ऊपर आ गया है तो ये लेवल अब इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि अगर ये शेयर 372 का सपोर्ट तोड़ता है तो दूसरा सपोर्ट रहेगा इस शेयर में 361 रुपीज़ का लेवल। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रेजिस्टेंस की तो इस शेयर में 387.35 रुपीज़ का लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल रहने वाला है। आइए अब हम अप्लाई करते हैं टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों जब तक यहाँ पर M A C D, R S I और वॉल्यूम इंडिकेटर्स अप्लाई हो रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर अभी दोनों इंडिकेटर्स अप्लाई हो गए हैं वॉल्यूम के साथ में। तो आप देख सकते हो इस शेयर में अभी टू आवर कैंडल के चार्ट में एम ए सी डी जो है वो बेरिश हो गया है और रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स दोस्तों जो ओवर बॉट जोन में चला गया था। ओवर बॉट जोन का अर्थ यह है कि शेयर में बहुत हमें बाइंग देखने को मिली थी, बहुत ज़्यादा खरीदारी देखने को मिली थी। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो इस शेयर का आरएसआई ओवर बॉट जोन में था, जो अब वापस से नॉर्मल 56 के इधर आ गया है। तो यहाँ पर दोस्तों आरएसआई क्योंकि ओवर बॉट जोन में चला गया था, उसके वजह से भी हमें करेक्शन देखने को मिल सकता है शेयर में। अगर हम बात करते हैं वॉल्यूम इंडिकेटर के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम एक बहुत अच्छा इंडिकेटर है। आप देख सकते हो जब हमें इस स्टॉक में एक ब्रेकआउट देखने को मिला था, तो ब्रेकआउट के वक्त पे यहाँ पर दोस्तों जो वॉल्यूम्स थे वो बहुत ज़्यादा अच्छे बन रहे थे। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो ब्रेकआउट था वो एक वैलिड ब्रेकआउट था। और दोस्तों ब्रेकआउट के बाद तेज़ी आई और तेज़ी के बाद अब जब यहाँ पर आप देखो लगातार गिरावट देखने को मिली है, तब आप देखो वॉल्यूम भी लगातार कम होते जा रहे हैं। तो ये एक अच्छा सिंबल है। इसका ये अर्थ है कि दोस्तों अभी भी स्टॉक में बायर्स एक्टिव है। अगर हम बात करते हैं खरीदारी करने की, तो दोस्तों यहाँ पर अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में ये लेवल इस ये शेयर इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर देता है तो इस शेयर में हमें वापस तेज़ी देखने को मिल सकती है और ये शेयर 387 तक जा सकता है। पर दोस्तों अगर कल के ट्रेडिंग सेशन में ये शेयर इस लेवल के नीचे चला जाता है तो हमें इस स्टॉक में 361 रुपीज़ तक की गिरावट देखने को मिल सकती है। और दोस्तों यहाँ पर 361 की गिरावट के बाद एक अच्छी तेज़ी आएगी, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में एक पैटर्न बना था। यहाँ पर दोस्तों आप देखो कि इस शेयर में एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना था। ये गिरावट आई, गिरावट के बाद तेज़ी आई, तो एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना, उसका इस स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, एक अच्छी तेज़ी आई। तेज़ी के बाद ये शेयर अभी रिटेस्ट कर रहा है। तो दोस्तों अगर ये शेयर 361 के इधर आता है तो खरीदारी करने का एक अच्छा मौका रहेगा, क्योंकि 361 के बाद वापस हमें इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है और ये शेयर वापस से बहुत अच्छे लेवल्स पर जा सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।